राम राम दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे नवरात्री स्पेशल sabudana vada। उसके लिए यहाँ पर मैंने साबूदाना जो रात भर भिगो कर रखा था, अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर चार आलू लिए हैं, लेकिन जितनी ज़रूरत है उतने ही डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने पहले तीन आलू जो है डाले हैं, जिसका छिलका निकाल कर इस तरह से हाथ से मैश करके डाला है। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी सेंगदाना कूट, तीन हरी मिर्च जो पकी है जिसे मैंने बारीक काट कर लिया है, और स्वादानुसार सेंधा नमक आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। यहाँ पर जो है सेंगदाना कूट मैंने सेंगदाना पहले भूनकर फिर उसके बाद उसे पीस कर डाला है। आप चाहे तो कच्चा सेंगदाना भी डाल सकते हैं, जब हम उसे फ्राई करेंगे तो उसमें वो टेस्ट ज़रूर आएगा। अब ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब वड़े बना लेते हैं। जिस साइज़ के आप वड़े बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आपको वड़े बनाने हैं। ये देखिए, मैं इस तरह से इस साइज़ के वड़े बना रही हूँ। आप चाहे तो चपटे बना सकते हैं, आप चाहे तो गोल भी बना सकते हैं, जैसा भी शेप आपको पसंद है उस हिसाब से आप बना सकते हैं। और एक बात आप यहाँ पर देख सकते हैं, वड़े कितनी आसानी से बन रहे हैं और कितनी परफेक्ट बन रहे हैं। जो आलू हमने उसमें डाला है वो एकदम परफेक्ट है। अगर आलू बहुत कम हो गया तो वड़े जो है वो परफेक्ट शेप में नहीं बनते। तो आपको उसका कॉम्बिनेशन सही से करना है, तभी परफेक्ट वड़े बनकर रेडी हो जाएंगे। इसी तरह से सारे वड़े बनाकर लेने हैं। और एक बात, यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाली है, आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे कलर बहुत अच्छा आता है। और एक बात, अगर आप हरा धनिया खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। खटास के लिए नींबू का रस या दही वो भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, या फिर इस तरह से प्लेन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम हो गया है और एक छोटा सा वड़ा मैंने डालकर चेक किया है, तेल अच्छे से गर्म है या नहीं। तेल थोड़ा सा ज़्यादा गर्म है तो इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है, गैस बंद करना है और फिर उसके बाद जो है बाकी के वड़े फ्राई करने हैं। तो तेल का टेम्परेचर ज़रूर चेक कीजिए। और अब यहाँ पर तेल थोड़ा सा ठंडा हो गया है पहले से। अब इसमें जितने वड़े बैठेंगे उतने वड़े हम इस तरह से डालेंगे। तो चार वड़े मैंने एक साथ डाले हैं और थोड़ी देर के लिए एक साइड पे ही फ्राई होने देंगे। फिर उसके बाद हम इसे पलटेंगे एक एक करके इस तरह से, और दूसरी साइड पर भी इसे एक दो मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। गैस की फ्लेम जो है लो टू मीडियम रखेंगे, फुल फ्लेम पर बिल्कुल फ्राई नहीं करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। ये देखिए, थोड़ी देर के बाद जो है ये दूसरी साइड से भी वड़े अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए बिल्कुल एक जैसा कलर आया है सारी साइड से। ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसे फिर से पलट लेते हैं और जैसे ही ये झाग जो है कम हो जाएगा उसके बाद जो है वड़े फ्राई होकर रेडी हो जाते हैं।
ये देखिए, झाग पूरी तरह से कम हो गया है। अब एक एक करके वड़े जो है हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरह से। ये देखिए, ये कितनी अच्छी तरह से फूले हैं, बहुत ही बढ़िया बने हैं। इसी तरह से आपको सारे वड़े जो है बनाकर लेने हैं। मैं जो एक वड़ा हमने बनाया है वो इसके साइड में रखकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फूला है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसी तरह से बाकी के बचे हुए सारे sabudana vada जो है तल कर लेने हैं। एक एक करके तेल में इस तरह से डालने हैं और पलटते हुए उसे इस तरह से फ्राई करना है। बहुत ही बढ़िया sabudana vada जो है यहाँ पर बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कितने अच्छे दिखाई दे रहे हैं, खाने में तो उतने ही अच्छे लगने वाले हैं। ये कितने क्रिस्पी बने हैं वो भी आप देख सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया। इसी तरह से आप भी sabudana vada ज़रूर बनाइए। आप इसे नारियल की चटनी, मूंगफली की चटनी के साथ भी खा सकते हैं या फिर आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं या फिर प्लेन ऐसे ही गर्मा गर्म खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं। तो तैयार है यहाँ पर नवरात्रि स्पेशल sabudana vada जो बहुत ही बढ़िया बना है। आप भी इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियोज़ के साथ। Thanks for watching.